बाजपा के प्रदेश प्रवक्ता रंधीर शुर्मा ने कॉंग्रेस पार्टी के नेताओं पर परटवार करते हुए कहा कि कॉंग्रेसी नेता खिस्यानी बिल्ली खंबा नोचे जैसी बात कर रहे हैं क्योंकि जब वे चुनाव जीते हैं तो कोई बात नहीं होती है लेकिन जब भाजपा चुनाव जीती है तो EBM मशीनों में गड़ बड़ी की बात करती है उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी हालंकी पंजाब, राज्यस्तान, मद्यपरदेश और 36 गड़ में चुनाव जीत चुकी है तो उन्हें EBM में कोई गड़ बड़ी नजर नहीं आई लेकिन जब भाजपा ने देश में पूर्ण भहुमत प्राप्त किया है तो आज उन्हें EBM में गड़ बड़ी नजर आ रही है उन्हें कहा कि कॉंग्रेस और बिपक्षी डलों का दोरा माप दंड है लेकिन देश की जनता जानती है कि जिस तरह से नरेंदर मोधी ने पर्धान मंतरी के तोड़ पर काम किया है और विकास कारें को अंजाम दिया है उस पर ये मेंडेट उन्हें मिला है उन्हेंने कहा कि आने वाले समय में भी भाजपा और ज्यादा विकास करवाएगी और गरीबों के उत्थान के लिए काम करेगी हिमाचल परदेश के बिबिन जलशयों में पहली जून से लेकर 31 जुलाई तक लगभग दो महिने के लिए मचली आखेट पर पूर्ण परतिबंद रहेगा क्यूंकि मचली के प्रजनन के लिए इस अवधी के दोरान मचली के आखेट और मचली की बिकरी पर पूर्ण परतिबंद रहता है हिमाचल परदेश मत्सी बिबाग के डारेक्टर सत्पाल महता ने बिरासपुर में पतरकारों को जानकारी देते हुए कहा कि हिमाचल परदेश के बिबिन जलाशेयों जिसमें गोविन सागर जील पौंग डैम चमेरा रंजीत सागर डैम इत्यादी में मचली पकड़ने पर पूर्ण प्रतिबंद लगा दिया गया है उन्हें बताया कि मचसे विभाग इस चुनोती के समधान के लिए प्रतिवर्ष समान्ने जलों में दो महा के लिए मचली पकड़ने पर पूर्ण प्रतिबंद लगाता है क्योंकि इस अफ़दी में अधिकतर महत्वपूर्ण प्रजातियों की मचलियां प्राकरतिक प्रज कि रहन हो जाता है उन्हें बताये कि इस कारे के लिए बिभाग को मतसे धन सरक्षन का कारे बड़ी थतपरता से करना पड़ता है उन्होंने कहा कि प्रदेश के जलाशयों में मत से धन सारक्षन हे तो विशेश करमचारी बल तेनात किया जा रहा है उन्होंने बताए कि बंद सीजन अवदी में परदेश के जलाशेयों में काररत मचवारों को बंद सीजन राहत भता यूजना के अंतरगर्ट दो माँ में तीन हजार प्रती मचवारा साहिता राशी भी परदान की जाएगी इस वर्ष बिभाग दोरत जलाशेयों में भारतिय मेजर क्रॉप एवं सिल्वर क्रॉप रजाती का 70 mm आकार का मचली बीज संग्रहन किया जाएगा उन्होंने बताए कि बंद सीजन अफदी में कोई अवैद मत से शिकार को अंजाम ना दे इसके लिए विभाग ने व्यापक प्रभन भी किये हैं जिसमें फिल्ड लेवल के करमचारियों की छुट्टी तक बंद कर दी गई है उन्होंने बताए कि जलाशेव में अवैद मचली शिकार को रोकने है तो विशेश केम्प भी लगाए जाएंगे साथ ही इस तरह के 16 केमप पॉंग जला शहर में, गोविन सागर जील में 16 केमप, चमेरा में 1, रंजीत सागर डैम में 1 और कॉल डैम में 3 केमप लगाए जाएंगे हर रैजर बायर में, वैसे पॉंग रैजर बायर में हमने 22-23 आत्मी जो है इसी के निगरानी के लिए ही रखे हैं इसी परकार से हमने विलाजपुर में भी काफी केमप लगाए हुए है और इस पर्टिकुलर ये जो आपका ये प्रजनन काल होता है हमारी मचलियों का इसलिए है जो ये क्लोशीजन हम लगाते हैं तो इसमें मतस्या खेट के ऊपर बिलकुल क्रतीवंद है चाहे वो पानी जो है समान्य захण हूं चाहे लेक हो चाहे जर स्मार्ण रैजरवाइर हूं मतलब सभी में जो है ये बंद है बिलासपूर जिला में चिल चिलाती धूप और लूग की थप्रेडों से लोग परिशान हो चुके हैं दिन में तापमान 40 से भी पार पहुंच जाता है कई इलाकों में जुलसा देने वाली गर्मी पड़ रही है और दिन भर गर्म हवाएं भी चल रही है बिलासपूर शहर में जुलसा देने वाली धूप के चलते सडकों पर सन्नाट आचा गया है खत्रे की घंटी ये है कि आने वाले 3-4 दिनों तक शहर अभी और अधिक तपने जा रहा है इस अवधी में बारिशोंने की संभावना कम बताई जा रही है जिरा में पड़ रही इस भ्यानक गर्मी से लोगों का दिन के समय में गरों से बाहर निकला भी दूबर हो चुका है वहीं विश्व विक्याद शक्ति पीट शिरी नैना देवी में भी जहां पिछले 3-4 दिनों से पारा 35 दिगरी से भी पार कर गया है वहां दो दिन पहले तेज बरसात ने एक बार फिर से तेज धूप से तापमान में रहत महसूल जरूर करवाई थी हाला कि पिछले कल जहां पर दोपहर के समय शाम के समय श्री नैना देवी का तापमान 35 के करीब था तो वहीं रात के समय तेज तुफान और बरसात के कारण तापमान में थोड़ी रहत प्रेटकों को जरूर मिली है और स्थानी लोगों ने भी रहत की सांस ली है मंदिर नियास के द्वारा शर्धालों को गर्मी से बचाने के लिए कूलर पंक्खे फुट मैट आदी लगाए गए है